संसद के मानसून सत्र के खत्म होने में अभी सिर्फ एक हफ्ता ही बचा है, लेकिन सरकार और विपक्ष में गतिरोध टूटने के कोई आसार नहीं दिख रहे हैं। विपक्ष पहले दिन से ही Pegasus जासूसी मामले और कई अहम मुद्दों पर चर्चा की मांग कर रहा है, लेकिन सरकार ने अपनी रणनीति पर चलते हुए सदन की कार्यवाही एक दिन भी नहीं होने दी। तो क्या अब नहीं हो पाएगी जनता और देश से जुड़े मुद्दों पर सदन में चर्चा? जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट।
एक तरफ देश की सुरक्षा से जुड़ा Pegasus मामला, तो दूसरी तरफ आम जनता से जुड़ा महंगाई का मुद्दा, साथ ही कृषि कानून के विरोध में किसानों के प्रदर्शन का मामला। देश में इन मुद्दों से बड़ा मुद्दा और कोई हो ही नहीं सकता। लेकिन मोदी सरकार को ये मामले हल्के नजर आते हैं, इतने हल्के कि वो इन्हें तवज्जो देना ही नहीं चाहती। वहीं इन मुद्दों से बचने के लिए मोदी सरकार लगातार संसद का कीमती समय नष्ट कर रही है, क्योंकि अभी तक केवल राज्यसभा में कोविड नाइन्टीन के मुद्दे पर एक चर्चा ही हो सकी है, लेकिन लोकसभा में एक भी बहस नहीं हुई है। वहीं हंगामे का फायदा भी मोदी सरकार बखूबी उठा रही है, क्योंकि हंगामे के बीच सरकार लगातार अपने विधेयकों को बिना चर्चा के ही पारित भी करा रही है, जिससे मोदी सरकार के संसद न चलने देने के मंसूबे भी साफ दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ तो संसद न चलने देने से मोदी सरकार चर्चा से बच रही है, तो दूसरी तरफ हंगामे के बीच अपने बिल को भी बिना रुकावट के पास करवा रही है। यानी दोनों तरफ से BJP का ही फायदा। अगर बात करें संसद में अब तक हुई कार्यवाही की, तो मौजूदा सत्र में लोकसभा में अभी तक जितना काम होना चाहिए उसमें से मात्र चौदह प्रतिशत काम ही हो पाया है, मतलब करीब छियासी प्रतिशत समय बर्बाद हो गया है। अगर राज्यसभा की बात करें तो यहाँ करीब तेईस प्रतिशत ही काम हो पाया है। राज्यसभा का भी करीब सतहत्तर प्रतिशत समय हंगामे की भेंट चढ़ गया है। वहीं इस अवधि में उच्च सदन में अब तक कोई भी काम नहीं हो पाया है। अब जो देश की जनता का इतना सारा समय और पैसा खराब हुआ है, उसकी जवाबदेही अगर मोदी सरकार की नहीं है तो फिर किसकी है? अब देखना ये होगा कि क्या विपक्ष इस हफ्ते में सरकार पर चर्चा का दबाव बनाने में कामयाब हो पाता है, या फिर मोदी सरकार अपनी सदन न चलने देने की चाल में कामयाब हो जाएगी। db live ki report.